ठेलो फ्रेंट आज की मेरी जो रेसिपी ए or बनाने वाली हूंDDD the बनाने वाली हो चुकंदर की रेसिपि लेके आई हैं तो चुकंदर व्योग से बहुत सारे रेसिपी पहने डाल दिया है जैसे की जूकंदर का जूच लॉट डुट घूया हूं इस तरह के बहुत जादा बढ़ता है इसमें फाइवर होता है सहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है बहुत ही हिल्दी है यह तो जहां तक होसकी इसको इगनोर ना करें बलकि जादे से जादा यूज करें और बाकी जुसमार हमारा है लसन दरग लाल मिर्ची पौडर नमक काली मिर्च पौडर खटाई और यह जीरा साथ में हमने दही भी लिया है तो दही बस एक चमशी उसकरना है तो मैं क्या करूंगे यह चुकंदर लिया है यह आटा भी देख लिए आटा हलिया अमने डो बनाने के लिए यह हमारा जुचकंदर खटा हुआ 6 इसमें मैं डालूंगी लसन दरग और जेरा इसमा में पेश्ट बना लोगी तो पेश्ट बनाकर यहीं इसको आठे में डाल करके इस दो तयार करना है तो इसे sempre बना लूँ पहले की नहीं है तो राठा कि कभी रोटी यहुज कर और यह दाइ नहीं है तो यह यह तो तरह तरहके सब परांज आपकंत। से ज्यहंटे क muffled बहुत है कि अगया न भी और शहला स्कूर लेगों दिकाता है karis इसमें फाइवर होती है इसको में रखोंगी दस मिनट के लिए रेश्ट करने के लिए यह दिखें दस मिनट हो गया तैस से पंदरा मिनट वीस मिनट भी आप रख सकते हैं अब थोड़ा सते लगा के हाथ में इसको मैं अच्छे से मसल लोगी दो चार्प मन चमानने बाद यह और भी जादा अच्छा इत्म सौट हो जाएगा तो बिल्कुल यह पराठा बनने के ल खा रहाता है क्योंकि खून की मात्रा बहुत सादा पढ़ती इससे देखिए इस तरह से लोगी बना ले और जिस तरह से पराठा बनाते हैं रोटी बनाते हैं उसी तरह से बेल के अप तयार करें और इसको तेल में तल दें तो गरम गरम इसको चटनी के साथ या फिर आप द बहुत तुखा भी ले थोड़ा मगर बच्चे तो नहीं खाते हैं तो इस तरह से तरह तरह की आइटम में रहा करके उनको दें और सेहत का ध्यान भी रखें दूसरे साथ से इसको मैं पलड़ दोंगी और इसकी बाद तेल लगा के इसको अच्छे से बना लोगी इसको गरम आसानी से देख सकें थेंक्यू फो रोची है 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 कि बनके तयार हो गया है इसी तरह से सब इसे बना लेना है कितना अच्छा दिख रहा है